नंदिश्वर महादेव का स्मर्ण करकर जिसके कंठ में गले में शरीर में बड़ा रोग हो जाता है बहुत बड़ा कोई रोग हो गया जैसे सहज भासा में कहें कोई बहुत बड़ी बिमारी बहुत बड़ा रोग बहुत बड़ी अगर बिमारी बहुत बड़ा रोग सरीर में हो गया कोई लीवार कोई किड़नी कोई काइंसर जैसा भी रोग हो गया तो श्यू महापुराण की कथा कती है एक दुर्भा कितनी दुर्भा एक दुर्भा एक दुर्भा एक बेल पत्र नंदिश्वर महादेव के नाम से शंकर जी को समर्पित कर दो पहले दुर्वा चड़ा दो जैसे आपके पास में दुर्वा हो तो पहले शिविलिंग पर दुर्वा चड़ा और दुर्वा चड़ाने के बाद में फिर बेलपत्र समर्पित करो और समर्पित करने के बाद में धीरे धीरे देव अधिद्यों महादेव उपर जल का पात्र से तांबे के कलस से धीरे धीरे शिवजी को जल समर्पित करूं कि दिरे खागवारान को फिर जल समर्पित करना प्रारम करेंगे जल चड़ाकर उसको दुर्भा बेल पत्र जो चड़ाई है उसके उपर से चड़े हुए जल को आप लेकर आएंगे नंदिश्वर कि शिवजी का नाम लेकर नंदिश्वर महादेव का नाम लेकर उस जल को किड़नी लीवर कैंसर जैसे बड़े-बड़े रोग जिसके शरीर में हो गए हो उसको मात्र आधे से आधा चम्मच जल भी रोज परती दिन द प्राम लगना प्रारम हो जाएगा नंदिश्वर महादेवार्व